हेलो गाइस गाइस ये बुक मेरे को Oswaal books की तरफ से भेजी गई है, तो इसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। इस बुक में क्या है गाइस, जो हमारी Ncert होती है ना, Ncert की जो टेक्स्ट बुक होती है, Ncert की टेक्स्ट बुक के सॉल्यूशंस प्लस Ncert की जो हमारी Exemplar होती है ना, Exemplar, उसके भी सोल्यूशन दोनों को मिक्स करके दिया हुआ है। प्लस एक अच्छी बात क्या है, इसमें जो हमारे सीबीएसई के जो previous year के क्वेश्चंस होते हैं ना, वो भी दिए हुए हैं। देखो मैं आगे बताऊंगा कैसे, अभी बस इतना समझ लो। इस बुक में Ncert की, Ncert की टेक्स्ट बुक के सॉल्यूशंस, जो हमारी मेन Ncert की टेक्स्ट बुक होती है वो, और एक Ncert की जो Exemplar होती है ना, उसके सॉल्यूशंस प्लस सीबीएसई के previous year questions को मिक्स, मिक्स करके दिया होता है। देखो सबसे पहले देखते हैं हम इसमें क्या है, क्या बुक में। सबसे पहले जो हमारे 15 चैप्टर्स हैं वो दिए होंगे हमें। देखो दिखाता हूँ। देखो सबसे पहला चैप्टर क्या है हमारा, रियल नंबर्स। रियल नंबर्स में सबसे पहले हमें क्विक review दिया होगा, जो हम जल्दी जल्दी देख के पढ़ लेंगे, क्विक review दिया होगा। उसके बाद यहाँ से मेन चीज़ शुरू होती है। देखो सबसे पहले multiple choice questions, multiple choice questions दिए हैं, very short answer type questions दिए हैं। फिर इसके बाद शॉर्ट आंसर आ जाएंगे, शॉर्ट आंसर, then फिर लॉन्ग आंसर्स आ जाएंगे। देखो इसमें कैसे दिया होता है, सबसे पहले देखो ये हमें बताया हुआ है ये वाला क्वेश्चन Ncert Exemplar का। सारे क्वेश्चंस को Ncert के एग्जाम्पलर्स और Ncert की टेक्स्ट बुक और सीबीएसई के question paper, previous year question paper सबको मिक्स करके दिया होता है। अब ये क्वेश्चन है Ncert Exemplar का, तो बताया हुआ है हमें। ऐसी कई क्वेश्चन देखो, जैसे ये है Ncert exercise 1.1 का क्वेश्चन है ये। ऐसे और कोई देखोगे एक्सरसाइज 1.1 का ये भी क्वेश्चन है। सारे क्वेश्चंस को मिक्स करके दिए हुए हैं। अगर आप Ncert ना करो ना, ये वाली बुक कर लो, इसमें Ncert भी पूरी कवर हो रही है और इसमें Ncert मतलब इसमें Ncert की Exemplar भी कवर हो रही है और Ncert की टेक्स्ट बुक भी कवर हो रही है और previous year के क्वेश्चन भी कवर हो रहे हैं इस बुक से। देखो ये Exemplar का क्वेश्चन है, ये अब एक्सरसाइज का क्वेश्चन है, आगे दिखाता हूँ मैं। और अब इसमें बोर्ड्स के भी, सीबीएसई बोर्ड के भी क्वेश्चन होंगे। ये रहा देखो, CBSE board all India region 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है ये। ऐसे इसमें सारे क्वेश्चन दिए होते हैं। और इस बुक में क्या है, हर चैप्टर के बाद ना Oswaal लर्निंग टूल्स दिए होते हैं। अब आप इस अपने आपके जो फ़ोन में स्कैनर होगा उससे इस बारकोड को स्कैन करोगे ना तो वीडियोस खुल जाएंगी। ऐसे हर चैप्टर के बाद Oswaal लर्निंग टूल्स दिए होते हैं, इनको आप चाहो स्कैन करके वीडियोस देख सकते हो। अब ऐसे ही देखो चैप्टर 2 भी है, चैप्टर 2 में मैं एक बता देता हूँ। देखो अब ये क्वेश्चन हैं, देखो Ncert Exemplar का क्वेश्चन है। ऐसी और कोई क्वेश्चन देखोगे ये भी Ncert Exemplar का है। ऐसे Ncert की एक्सरसाइजेज और Ncert Exemplar सब कवर हो जाती हैं इस बुक से। ओके, और देखो इस बुक की सबसे बेस्ट बात यह है, इसमें ना माइंड मैप्स भी दिए हुए हैं। मैंने ये चीज़ बड़ी अच्छी नोटिस करी थी, किसी बुक में नहीं दिया होता ये। देखो अब ये माइंड मैप्स हैं, ये रियल नंबर्स हैं, हर चैप्टर के माइंड मैप्स दिए हुए हैं लाइन वाइज। अब देखो ये जैसे रियल नंबर्स हैं, रियल नंबर्स में क्या क्या होता है हमारा, एक यूक्लिड्स डिवीजन लेमा होता है, एक यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम होती है, एक फंडामेंटल थ्योरम्स होती हैं, जो हमारी फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक होती है, ऐसी प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड होता है। ये रियल नंबर्स में ये जो ये जो माइंड मैप है ना हमारा, ये पेपर्स के टाइम में बहुत काम आता है। और ऐसे ही देखो चैप्टर टू का भी होगा, चैप्टर थ्री का भी होगा, ये रहा चैप्टर टू का, चैप्टर थ्री का, सब लाइन वाइज दिए होंगे। ओके, अब ये चैप्टर थ्री का देखो कि मैंने आपको सेम टू सेम ऐसे करवाया हुआ है चैप्टर थ्री का, ऐसे हर चीज़ लिखवा के कराया हुआ है। अब इन्होंने यही चीज़ शॉर्ट में दे दी है और जो चीज़ ये जो चीज़ है ना, ये पेपर के टाइम में बहुत सही काम आती है। हर चैप्टर का माइंड में बहुत काम आता है। ये जो बुक है ना, अगर जैसे आपके कोई इंजीनियरिंग के एग्जाम्स हैं, आपके कोई मेडिकल एग्जाम है, उसमें भी बहुत काम आएगी। सिर्फ अभी तक मेरे को सिर्फ ये एक ही बुक ऐसी पता लगी है, एक ही बुक है ये जिसमें Ncert के टेक्स्ट बुक के सॉल्यूशंस भी हैं और Ncert के Exemplar के क्वेश्चन भी हैं, सॉल्यूशंस भी हैं, और साथ में जो सीबीएसई बोर्ड के जो previous year क्वेश्चंस होते हैं वो भी हैं। तो आप इस बुक को कंसीडर करना चाहो तो कर सकते हो, बहुत अच्छी बुक है। Thank you.